हरियाणा के नूंह इलाके में धार्मिक यात्रा के ऊपर हुए हमले और दो गुटों के बीच हुई हिंसक झड़प की आग अब यूपी के मथुरा और हरियाणा की सीमा पर बने कोसी कोटवन बॉर्डर तक पहुंच गई है। हिंसा की आग की लपटें राजस्थान के भी कुछ जिलों तक पहुंच चुकी है। हर जगह पुलिस अलर्ट मोड पर दिखाई दे रही है और सीआरपीएफ के जवानों को भी मौके पर तैनात किया गया है, लेकिन घटना को लेकर कई गंभीर सवाल उठ रहे हैं। आखिर कैसे हरियाणा पुलिस का सुरक्षा तंत्र नाकाम हो गया? कैसे दंगाई बेखौफ होकर उत्पात मचाते रहे? कई घंटों तक हालात संभालने में पुलिस वाले आखिर क्यों नाकाम रहे? आइए तस्वीरों के जरिए समझते हैं कि कैसे हिंसा ने एक भयानक रूप धर लिया। जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं, एक बस को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया गया है। समाज के दुश्मनों ने ऐसी हिंसा की जिसे पूरा देश देख रहा है। नूंह में हिंसा के बाद की तस्वीरें गवाही दे रही हैं कि कैसे वहां दंगाइयों ने सारी हदें पार कर दी। एक और तस्वीर में आप देख सकते हैं कि कैसे इतनी सारी गाड़ियों को एक कबाड़ के ढेर में तब्दील कर दिया गया। कानून से बेखौफ दंगाई गाड़ियों को फूंकते रहे, दुकानों में तोड़फोड़ करते रहे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कैसे दंगाई बेखौफ होकर उत्पात मचाते रहे। कई घंटों तक हालात संभालने में पुलिस वाले बिल्कुल नाकाम साबित हुए। जलती हुई इस बाइक को देख सकते हैं आप। अब हिंसा की आग फैलकर गुरुग्राम तक पहुंच चुकी है। एक मस्जिद पर हमला कर उपद्रवियों ने इमाम की हत्या तक कर दी। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. सोमवार 31 जुलाई को हरियाणा के Mewat और सोहना में दो समुदायों के बीच जबरदस्त बवाल हुआ और देखते ही देखते हिंसा की आग गुरुग्राम फरीदाबाद तक पहुंच गई। यहां दोनों समुदायों ने एक दूसरे पर जमकर पत्थर चलाए। करीब 90 गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई और आगजनी कर दी गई। इस हिंसा को देखते हुए नूंह में कर्फ्यू लगा दिया गया है और इंटरनेट पर भी तीन दिनों तक के लिए रोक लगा दी गई है। इसके अलावा गुरुग्राम, फरीदाबाद और रेवाड़ी में धारा 144 लागू कर दी गई है और इन जगहों पर स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं। हरियाणा से सटे राजस्थान के भरतपुर में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ की चार तहसीलों में इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया गया है। हरियाणा सरकार ने नूंह जिले में कानून व्यवस्था की स्थिति बनाए रखने के लिए केंद्र से एक हफ्ते के लिए रैपिड एक्शन फोर्स की 20 कंपनियां मांगी हैं। इन्हें जिले के संवेदनशील इलाकों में तैनात किया जाएगा। आइए डालते हैं एक नजर कि क्या है दरअसल पूरा मामला। नूंह में हिंदू संगठनों की तरफ से तय किया गया था कि बृजमंडल यात्रा निकाली जाएगी। तय प्लान के मुताबिक Mewat में शिव मंदिर के सामने से बृजमंडल यात्रा निकाली जा रही थी, तभी यात्रा पर पथराव शुरू हो गया। इस बृजमंडल यात्रा में बजरंग दल के कई कार्यकर्ता पहुंचे हुए थे। इस घटना का सबसे अहम पहलू ये है कि चर्चित monu manesar ने पहले ही वीडियो शेयर कर यात्रा में अधिक से अधिक लोगों से पहुंचने की अपील की थी। इतना ही नहीं, monu manesar ने कहा था कि वो खुद भी इस रैली में शामिल होगा। हालांकि monu manesar इस यात्रा में नहीं आया, लेकिन बिट्टू बजरंगी नाम के कथित गोरक्षक के शामिल होने पर तनाव बढ़ गया और नूंह में दूसरे पक्ष के लोगों ने जमकर बवाल काटा और पथराव भी शुरू हो गया।
बता दें कि monu manesar नासिर जुनैद हत्याकांड में वांटेड है। हरियाणा के भिवानी में लोहारू के बरवासा गांव के पास एक जली हुई बुलेरो में 16 फरवरी को दो कंकाल मिले थे। मृतकों की पहचान नासिर 25 वर्ष और जुनैद के तौर पर हुई थी। इन लोगों की हत्या के बाद ही monu manesar चर्चा में आया था। नूंह में देखते ही देखते बवाल इतना बढ़ गया कि पुलिस बल तक हिंसा पर काबू पाने में कम पड़ रही थी। ऐसे में हिंसा प्रभावित क्षेत्र में गुरुग्राम से Mewat से अतिरिक्त फोर्स भेजा गया। इस बीच हमलावरों ने Mewat से गुरुग्राम जा रही पुलिस की गाड़ियों पर भी जमकर पथराव किया और इस हमले में कुछ पुलिसकर्मी घायल हो गए, तो वहीं होमगार्ड नीरज और होमगार्ड गुरसेवक की मौत हो गई। अन्य सभी घायल पुलिसकर्मियों का इलाज मेदांता हॉस्पिटल में चल रहा है। बड़ी हिंसा के चलते सैकड़ों लोग मंदिर में फंस गए। दावा किया जा रहा है कि उन्हें सैकड़ों की भीड़ ने घेर लिया था और उन पर पथराव किया गया। हालांकि बाद में पुलिस बल ने सभी लोगों को सुरक्षित निकाल लिया। हरियाणा का Mewat नूंह इलाका गो तस्करी के विवाद से पहले से ही बेहद संवेदनशील इलाका रहा है। ये इलाका देश के राजधानी से सिर्फ डेढ़ घंटे की दूरी पर है। नूंह हिंसा की आग कुछ देर में हरियाणा के सोहना और गुरुग्राम तक पहुंच गई। सोहना इलाके में भी दोनों पक्षों की तरफ से गाड़ियों में आग लगा दी गई। दोनों ही पक्षों की ओर से पत्थर भी चलाए गए। सोहना में भीड़ ने कई गाड़ियों में तोड़फोड़ की तो कई गाड़ियों को आग भी लगा दी। सोहना में कई दुकानों को भी आग लगा दी गई। नूंह के साइबर थाने पर भी हमला किया गया। थाने में तैनात सिपाही ने बताया कि हजारों की संख्या में भीड़ ने थाने पर हमला किया और थाने के बाहर गाड़ियों में तोड़फोड़ कर आगजनी कर दी गई। भीड़ ने थाने के गेट को तोड़ने की भी कोशिश की। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने मीडिया को संबोधित करते हुए बताया कि पुलिस ने एक शिव मंदिर से लगभग 2500 पुरुषों, महिलाओं और बच्चों को बाहर निकाला है। नूंह के विधायक अफजल अहमद ने मंगलवार को आरोप लगाया है कि यहां घटना हिंसा एक सुनियोजित कृत्य था। आपको बता दें कि मंगलवार को नूंह और आसपास के इलाकों में ताज़ा हिंसा की कोई खबर नहीं आई है। अर्धसैनिक बलों की तेरह कंपनियां जिले में पहुंच चुकी हैं, जबकि छह कंपनियां अभी आनी बाकी हैं। किसी भी अप्रिय घटना से बचने के लिए एहतियात के तौर पर फरीदाबाद, पलवल और गुरुग्राम में धारा 144 लागू कर दी गई है। सोमवार को हुई हिंसा के बाद आज शांति कमेटी की बैठक हुई, जिसमें दोनों पक्षों के लोग शामिल हुए। एसपी ने आरोपियों की पहचान करने में मदद करने की शांति कमेटी के सदस्यों से अपील की है। उन्होंने बताया कि उपद्रवियों के खिलाफ की जाएगी सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई। एसपी ने आगे बताया कि उपद्रवियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.